Hello friends, welcome to my channel taste in kitchen 24। आज फिर मैं आपके लिए एक नई Healthy recipe लाई हूँ। तो आज हम बनाएंगे ओट्स और लौकी से। तो इसे आप चाहें तो नाश्ते में खाएं, लंच में या फिर डिनर में खाएं। और इसमें हम बिल्कुल भी तेल नहीं डालेंगे। तो ये मैंने बिना तेल के बनाया है रेसिपी, आप इसे ट्राई करिएगा, बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाला है। अगर आप Dieting पे हैं तो आप इसे ज़रूर खाएं, बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी है ये। तो इसे बनाने के लिए हमने ओट्स लिया है। तो ओट्स को मैंने पीसा नहीं है, हम इसी तरह से रेगुलर ओट्स हैं ये, तो वो यूज़ में लेंगे। आप चाहें तो रोल्ड ओट्स भी ले सकते हैं। तो उसको थोड़ा सा आप रोस्ट कर लें। इसको मैंने रोस्ट नहीं किया है, ऐसे ही ओट्स लिया है। ये मैंने लौकी, आधा लौकी को मैंने ग्रेट कर लिया था, तो करीब एक कप लौकी है और एक गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है। तो धोकर इन सब चीज़ों को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे या फिर बारीक बारीक काट लें आप। शिमला मिर्च को मैंने बारीक काटा है। गाजर और लौकी को आप कद्दूकस कर लें क्योंकि उससे ये काफ़ी अच्छा बनेगा नाश्ता। काटेंगे तो वो बड़ा बड़ा पीसेस दिखेगा। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो इसमें मैंने ना गेहूं का आटा डाला है, ना ही बेसन और ना ही कॉर्नफ्लावर या मैदा। सिर्फ ओट्स से बनाएंगे और बहुत सारे वेजिटेबल्स हमने डाले हैं। तो बहुत ही Healthy recipe है। बच्चों को आप ये लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। आप ट्राई करिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा ये। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे हम, ताकि ये ओट्स जो हैं फूल जाएं। ओट्स जो है पानी एब्जॉर्ब कर लेंगे ना थोड़ा, तो ये कच्चे नहीं रहेंगे। तो इसे वेजिटेबल्स का भी पानी निकलेगा, लौकी डाला है हमने तो उसका पानी भी रिलीज़ होगा। तो आप थोड़ा ही पानी डालें पहले। तो थोड़ा पानी डालकर हम मिक्स करेंगे तो कम लगेगा, अगर ड्राई लगे तो थोड़ा और डाल दें। तो टोटल मैंने इसमें तीन चम्मच पानी डाला है अभी, और इसको हम साइड में रख देंगे। तब तक हम इसमें डालने के लिए मसाला तैयार करते हैं। तो मैंने दो हरी मिर्ची ले ली हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने, और हम इसमें कॉर्न डाल देंगे। तो मेरे पास कॉर्न रखे थे तो इसको मैंने बॉईल किया हुआ रखा था पहले से ही, नमक डाल के बॉईल कर रखा था। तो इसको हम थोड़ा ग्राइंड कर लेंगे। दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो आप इसको इसमें ऐड कर देंगे हम। तो हम कॉर्न डाल रहे थे, कॉर्न को ऐसे ही डालते तो वो बड़े पीसेस अलग ही दिखते, नाश्ता परफेक्ट नहीं बनता, इसलिए मैंने कॉर्न को दरदरा पीस लिया है। अगर आपके पास ना हो तो आप रहने दें। हरी मिर्च, लहसुन और हरा धनिया, हाँ मैंने इसमें हरा धनिया भी डाला था। कॉर्न, हरी मिर्च, अदरक और थोड़ा सा हरा धनिया, इन चारों चीज़ों को हमने एक साथ दरदरा पीस लिया है। एक चम्मच हमने जीरा डाल दिया है इसमें और थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे। डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा होता है अजवाइन, तो थोड़ा अजवाइन ऐड कर देंगे हम। थोड़ा सा नमक डाला है, करीब आधा चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। और अगर आपके पास तिल हों तो आप तिल भी ज़रूर डालें। तो मैंने इसमें एक चम्मच तिल ऐड कर दिए हैं। तो अब इन सब चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए ये इतना गाढ़ा है।
इतना ही रखना है हमको, पतला नहीं रखना है, नहीं तो वो एकदम चिल्ला जैसा हो जाएगा पतला। तो हमको पतला नहीं रखना है, ये गाढ़ा रखना है। अगर पतला करेंगे ना तो ओट्स अलग हो जाएंगे, सब्जियां अलग हो जाएंगी। तो इसको थोड़ा गाढ़ा बैटर रखना है। एक पैन गरम कर लिया है मैंने। आप नॉन स्टिक की जगह पे लोहे का तवा ले लें। अब ये थोड़ा सा तेल डाला था मैंने, करीब हाफ़ टी स्पून, और उसको भी हमने एकदम साफ़ कर दिया है टिश्यू से। तो इसमें तेल बिल्कुल भी यूज़ नहीं आया है, ज़ीरो ऑयल में हमने ये बनाई है। आप चाहें तो थोड़ा सा तेल डालकर इसको अच्छे से सेक सकते हैं, बाकी मैंने इसमें तेल बिल्कुल नहीं डाला है। लोहे के अगर तवे पे बनाएंगे आप तो शायद थोड़ा सा आपको डालना पड़े तेल। तो अब ये मैंने हाथ पे थोड़ा सा पानी लगाकर और इस तरह से इस बैटर को फैला दिया है। तो आप देख सकते हैं ये कितना थिक है, कितना गाढ़ा है ये। तो इसको हम हाथ से फैलाएंगे ना तो इजीली फैल जाएगा। अगर आप इसको पतला करते तो ओट्स अलग दिखता और सब्जियां अलग हो जाती, वो अच्छा नहीं लगता। तो ये हमको मतलब पराठे टाइप बनाने हैं इसके ओट्स के। तो थाली पीठ कह सकते हैं आप, वो मिक्स आटे से बनता है, ये हमने सिर्फ ओट्स से बनाया है। तो इसको करीब दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पहले नीचे से आप सिकने दें। तो गैस का फ्लेम हाई ना रखें, नहीं तो ये जल जाएगा और आप जब पलटेंगे तो पलटा नहीं जाएगा, टूट जाएगा। तो नीचे से थोड़ा सा क्रिस्पी होने दें, उसको क्रिस्प हो आने दें नीचे की लेयर, और उसके बाद आप इसको पलटें। तो ये इजीली पलट भी जाएगा और बिल्कुल नहीं टूटेगा। तो मुझे तो ये बहुत पसंद आया, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। मतलब नई नई चीज़ें ट्राई करते हैं आप, वेट कम कर रहे हैं तो कुछ चटपटा खाने का मन करता है, तो इस तरह से ओट्स से अलग अलग चीज़ें ट्राई कर सकते हैं। कभी डोसा तो कभी इस तरह का पराठा टाइप बना लें आप। तो ये मैंने दूसरा भी डाल दिया है और आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल तेल नहीं लगाया है। हाथ पर थोड़ा सा पानी लगाकर इसको इस तरह से फैला देंगे, या आप चाहें तो किसी भी स्पून की हेल्प से इसको फैला दें। हाथ से थोड़ा अच्छा होगा, इवनली स्प्रेड हो जाएगा चारों तरफ को अच्छे से, कहीं मोटा कहीं पतला ऐसा नहीं रहेगा। अब इसको भी हमने अलट पलट कर सेक लिया है। तो करीब चार से पाँच मिनट लग जाएंगे इसको अच्छे से सिकने में, क्योंकि काफ़ी सब्जियां हैं, थोड़ा मोटा रहता है ये, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, थोड़ा मोटा रहता है। तो ये अंदर तक एकदम क्रिस्पी हो जाए इतना हम सेकेंगे। तो Bina tel ka nashta है। अगर आप वज़न कम करना चाह रहे हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि बिल्कुल भी ऑयल यूज़ में नहीं आया है और सारी चीज़ें जो हमने इसमें वेजिटेबल्स और ओट्स ऐड किया है सभी हेल्दी है। तो आप चाहें तो बच्चों को दें, बड़ों को दें, या आप नाश्ते में, लंच में या डिनर में किसी भी टाइम खाएँ। और आप इसमें खीरा भी ऐड कर सकते हैं, आपको खीरा ज़्यादा पसंद है तो आप खीरा ऐड कर लें। जो सब्ज़ी आपको ज़्यादा पसंद है वो सब्ज़ी आप इसमें ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको मेरी ये ओट्स की नई रेसिपी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।